हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये टेंथ जनवरी से लेकर सिक्सटीन जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए यहाँ पे प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं five of swords and creative. और देखिए फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहीं अनफेयर एनर्जीज की बात करता है, किसी लेवल पे किसी तरीके के इनजस्टिस की बात करता है। और कुछ ऐसा ही आप भी लियोज इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और सबसे पहली बात लियोज की, इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना है, क्योंकि सबसे पहली बात ये वीकली रीडिंग है। वीकली रीडिंग में बड़े मसले, बड़े इश्यूज़ नहीं होते हैं। और दूसरी बात टैरो गाइडेंस के लिए होता है, तो इस रीडिंग से गाइडेंस लेके किसी लेवल पे आप इन एनर्जीज़ को भी बेटर कर सकते हैं। तो देखिए फिर से यहाँ पे फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड आपको ऐसा लग सकता है कि भाई जितना आपने एफर्ट किया, जितनी आपने मेहनत करी, उस हिसाब से आपको रिजल्ट्स नहीं मिले या फिर जो आप डिज़र्व करते थे वो आपको नहीं मिला। और जो भी लोग आपके आसपास हैं, या तो कुछ लोगों को उनकी तरफ से एक you know unfair energies दिख रही हैं, उनके मोटिव्स, उनके इंटेंशंस इतने ठीक नहीं दिख रहे हैं, और कुछ लोगों के लिए सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस हो सकती हैं जिनकी वजह से ऐसा आप महसूस कर रहे हैं। लेकिन देखिए सरफेस लेवल के लिए जो भी हो रहा हो, कहीं डीपर लेवल के लिए क्रिएटिव का कार्ड सबसे पहले कहता है कि यूनिवर्स का सपोर्ट आपके लिए अवेलेबल है, यूनिवर्स का हाथ आपके सिर के ऊपर है। और देखिए इस कार्ड में भी हाथ बना हुआ है, तो जिस गॉड को आप मानते हैं, अगेन मैं कहूँगी कि उनकी ब्लेसिंग्स इस वीक आपके साथ हैं। और देखिए ये ज़िंदगी है, छोटे-मोटे इश्यूज़ होते रहते हैं, लेकिन जब यूनिवर्स हमें सपोर्ट कर रहा हो तो बहुत आसानी से हम इन चीज़ों से बाहर निकल जाते हैं। और कुछ ऐसा ही आपके लिए भी लियोज़ रहता हुआ दिख रहा है। लेकिन देखिए क्योंकि ये फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है तो आप ब्लाइंडली किसी को भी ट्रस्ट ना करें, थोड़े से अलर्ट, थोड़े से कॉशियस आप लोगों को लेकर, सिचुएशंस को लेकर इस वीक ज़रूर रहें।
एंड देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए the Hierophant reverse and keeping still के कार्ड्स हैं। और देखिए हेरोफेंट का कार्ड कहीं फिक्सेटेड एनर्जीज़ की बात करता है, पुराने ख्यालात की बात करता है, कहीं एक स्टबन या फिर ज़िद वाली एनर्जीज़ की भी बात करता है। और आप लोगों के लिए इस वीक ये कार्ड रिवर्स है, तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप इन्हीं एनर्जीज से बाहर निकलना चाह रहे हैं और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा ही किसी चीज़ को लेकर या फिर इन जनरल ही स्टबन हो रहे हैं, फिक्सेटेड हो रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी लियोस कि आप पॉज करके चेक करें कि जो भी आप कर रहे हैं उसकी वजह से एक खुशी, एक हैप्पीनेस आपको मिल रही है। क्योंकि देखिए सबसे बढ़िया तरीका चेकिंग का यही होता है कि हम देखें कि हम कैसा महसूस कर रहे हैं। अगर हम अच्छा महसूस कर रहे हैं इसका मतलब जो हम कर रहे हैं वो ठीक है। अगर हम अच्छा नहीं महसूस कर रहे हैं तो कहीं जो हम कर रहे हैं वो ठीक नहीं है। तो फिर से मैं कहूँगी कि आपके बिलीफ सिस्टम्स, आपकी फिक्सेटेड एनर्जीज़ आपके लिए पॉजिटिव हैं, नेगेटिव हैं, ये आप खुद ही सेल्फ टॉक से डिसाइड कर सकते हैं। और देखिए हेरोफेंट कहीं एल्डरली लोगों की भी बात करता है और हो सकता है कि जो भी आपके घर में बड़े हैं आप उनसे ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, उनसे ज़्यादा आपकी इंटरेक्शंस हो रही हैं और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि उनके साथ आपके व्यूज़ इतने नहीं मैच कर रहे हैं, क्योंकि फिर से यहाँ पे हेरोफेंट का कार्ड रिवर्स है तो उन्हीं से ही रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज़ भी इस वीक रह रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी स्पिरिचुअल रिलीजियस एक्टिविटी में या तो आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं या आप इन्वॉल्व कर रहे हैं किसी रिलीजियस जगह को, या तो आप विज़िट करना चाह रहे हैं या फिर आप विज़िट कर रहे हैं। और देखिए डीपर लेवल पे यहाँ पे कीपिंग स्टिल का कार्ड कहता है कि जो भी सरफेस लेवल पे हो रहा है कहीं मन ही मन बहुत एक you know सब्र आप रखते हुए दिख रहे हैं। या फिर से मैं कहूँगी कि आप बियॉन्ड the point इन सब चीज़ों से इफ़ेक्ट नहीं होना चाह रहे हैं या इन चीज़ों को आप अपने ऊपर हावी नहीं होते हुए दिख रहे हैं। कहीं एक डिटैचमेंट, कहीं एक पीस, कहीं एक you know calmness आप मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं या फिर मेंटेन कर रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए रेन ड्रॉप्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है take a chance on them. तो पीछे देखिए हो सकता है कि आपने कुछ करा हो और आपको पॉजिटिव रिजल्ट ना मिला हो, या फिर आप किसी लेवल पे हर्ट हुए हों, या फिर किसी इंसान ने आपको अच्छे से ट्रीट ना किया हो और आपने सोचा हो कि बस अब आप कभी इन पे ट्रस्ट नहीं कर सकते या फिर अब दोबारा आप कभी ये चीज़ नहीं करेंगे। तो ये कार्ड कहता है कि आप सेकेंड चांस उनके साथ ले सकते हैं, आप फिर से उन इंसान को, उस चीज़ को एक्सप्लोर कर सकते हैं या फिर आप ट्राई कर सकते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए चिरॉन का कार्ड है और इसके हिसाब से ग्रीन कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे।
तो ये था लियोज़ आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।